हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो एप्लीकेशन है बहुत amazing होने वाली है। वीडियो को आपको एंड तक देखना है, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है। स्किप करेंगे काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, तो आज की वीडियो को आपको देखना है एंड तक, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। ओके दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या है आज की वीडियो में आपको हम बता देते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा देना और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक भी कर देना। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, वीडियो पसंद आती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले प्ले स्टोर पे आज की ऐप को प्ले स्टोर में आज की ऐप को ईजिली ढूंढ लेते हैं दोस्तों। दोस्तों सबसे पहले आज की ऐप को ढूंढने के लिए प्ले स्टोर पे जाना होगा और आपको सर्च करना होगा। तो यहाँ पे इजीली आपको देखने को मिल जाएगी। आपको सर्च करना IFTTT करके सर्च कर लेना है आपको। तो ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। इसे आपको क्या करना है, इसे आपको ओपन कर लेना है। ये आपको परमिशन मांगेगा आपसे और आपको परमिशन दे देनी है। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन का काम क्या है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों पहली बात तो बहुत amazing है ये एप्लीकेशन। यहाँ पे जाके आप पता है बहुत सारे ट्रिगर क्रिएट कर सकते हैं। कैसे ट्रिगर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों जैसे कि सपोज़ आपके पास किसी की कॉल आती है और आप वो कॉल नहीं उठा पाते हैं, हो सकता है आप बिज़ी हो या फिर किसी और काम में व्यस्त हो, जो भी हो। ओके दोस्तों, तो ये क्या करेगा, यहाँ पे आप ऑलरेडी कुछ ट्रिगर ऐसे क्रिएट कर सकते हैं और हो सकता है मे बी आपके पास जो कॉल आने वाली हो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो और आप उठा नहीं पाए हो। हो सकता है आपकी गर्लफ्रेंड की हो, हो सकता है आपके बॉयफ्रेंड की हो, किसी की भी हो। तो ये ट्रिगर ऐसे क्रिएट करेगा जो आपको ऐसी सिचुएशन से बचा सकती है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं ट्रिगर्स। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है if this then that, जैसा कि इसकी फुल फॉर्म है IFTTT, if this then that. Okay दोस्तों, यहाँ पे ऐड करना होता है आपको इफ दिस. इफ दिस में आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ देखने को मिलेंगी। जैसे कि Instagram, Instagram पे अगर कोई मैसेज आता है तो किस तरीके की नोटिफिकेशन वगैरह होनी चाहिए या फिर किस तरीके की चीज़ें ट्रिगर आप क्रिएट कर सकते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। ओके दोस्तों, जैसे कि Android डिवाइस पे जाते हैं, अगर दोस्तों यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है disconnect from any WiFi network, यानी कि अगर आप किसी वाईफाई नेटवर्क से डिस्कनेक्ट हो गए हैं तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा। लेकिन किस तरीके का नोटिफिकेशन आएगा वो आपको देन दैट में जाके ऐड करना होगा। यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे यहाँ पे आपको चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। आपको नोटिफिकेशन क्रिएट करना है अगर आप वाईफाई से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं तो, या फिर क्या करना है वो आप यहाँ पे जाके ट्रिगर क्रिएट कर सकते हैं। चलिए मैं नोटिफिकेशन क्रिएट कर देता हूँ। यहाँ पे send a rich notification from the IFTTT app. तो जैसे ही मैं यहाँ से क्रिएट करूँगा मुझे नोटिफिकेशन आ जाएगी उससे रिलेटेड। ओके दोस्तों, अब दोस्तों जैसे कि टाइटल है यहाँ पे लिंक यूआरएल वगैरह, इमेज यूआरएल वगैरह आप डाल के इसे यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी लेंथी, काफ़ी वास्ट एप्लीकेशन है ये, इसे आप यूज़ करके देखिएगा, मज़ा आएगा। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं यहाँ पे जाके आप और भी बहुत सारी चीज़ें क्रिएट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे और दिखा देता हूँ मैं आपको और कौन-कौन से यहाँ पे ट्रिगर आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि Instagram. लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, Instagram, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इन सब के लिए अगर आपको क्रिएट करना है तो इनको लिए आपको देनी होगी परमिशन। परमिशन आप दे पाएंगे तभी आप यहाँ से उस चीज़ को यूज़ कर पाएंगे। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे जाके आप लोकेशन इनको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि लोकेशन का अगर हम देखें तो लोकेशन के लिए ट्रिगर क्रिएट करना है। यहाँ पे जैसा कि लिखा हुआ है यू एंटर और एग्जिट एन एरिया, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी एरिया में एंटर करते हैं या एग्जिट करते हैं। जैसे कि मैंने ये एरिया डाल रखा है एक स्पेसिफिक, यहाँ पे मैं एंटर या एग्जिट डालूंगा तो मुझे नोटिफिकेशन जो भी मैंने डाल रखा होगा उससे रिलेटेड ट्रिगर मुझे मिल जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे जाऊँगा, देन दैट पे जाके क्रिएट कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, देन दैट पे जाके मैं क्रिएट कर सकता हूँ कि क्या होना चाहिए, मुझे नोटिफिकेशन मिलना चाहिए, या फिर Twitter पे जाके मैं कर सकता हूँ जो भी, लेकिन Twitter पे जाके पोस्ट हो जाना चाहिए ट्वीट। जैसे ही मैं इस लोकेशन पे जाता हूँ, पोस्टर ट्वीट विद इमेज, तो ये भी मैं सेट कर सकता हूँ कि इस लोकेशन पे जाते ही मेरे ये Twitter पे जाके एक पोस्ट हो जाना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें मैं मैनेज कर सकता हूँ। ओके दोस्तों, या फिर चाहें तो Android एसएमएस आप अगर भेजना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। तो काफ़ी कूल है ये एप्लीकेशन, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, मज़ा आएगा अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो। ओके दोस्तों, यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है ये। आपको हर तरीके की सिचुएशन से और बहुत तरीके के ट्रिगर क्रिएट करके आपको एक अच्छा सा एक एटमॉस्फेयर प्रोवाइड कराता है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है समझ में आया होगा इस एप्लीकेशन को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इनकेस ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही amazing टिप्स, ट्रिक्स और नई नई वीडियोज़ के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।